तो सबके दिलों का एहसास अलग होता है, सबके दिलों का एहसास अलग होता है, इस दुनिया में सबका व्यवहार अलग होता है। आंखों तो आंख तो आंखें तो सबकी एक जैसी होती हैं, आंखें तो सबकी एक जैसी होती हैं, पर सबका देखने का अंदाज अलग होता है, पर सबके देखने का अंदाज अलग होता है। दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आज हमने आपके सामने लिखा है विश्वविद्यालय रिजल्ट बनाम डीएलएड एडमिशन 2021। आज हम आपके किसी भी कमेंट का जवाब नहीं देंगे। आप सोच रहे होंगे सर आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि भैया मेरे, हमारे कुछ भाई हमारे साथ ऐसे जुड़े हुए हैं कि जिनका रिजल्ट अभी नहीं आया है, वो बहुत परेशान है। तो आज हम उन्हीं के ऊपर वीडियो बना रहे हैं और आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा, निवेदन करूंगा, आप जो भी समझिए, चाहे जो समझिए, आपको वीडियो शेयर करना है। क्यों? क्योंकि अगर आप मेरा साथ देंगे तो उम्मीद है कि रिजल्ट आपका जल्द से जल्द घोषित होगा। ठीक, आपको सिर्फ यही करना है, आप जितना ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएंगे उतना अच्छा आपके लिए होगा। ठीक, चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। आपके सामने लिखा है कि विश्वविद्यालय रिजल्ट बनाम डीएलएड एडमिशन। भाई आप बताएं, आप पढ़ रहे हैं, आपका जो परीक्षा विश्वविद्यालय की हुई थी BA second year, BA final year या बीएससी जो भी आपका स्ट्रीम है, आपकी जो एग्जाम हुआ था वह एग्जाम हुए आपके एक महीने लगभग होने वाले हैं। क्या यूनिवर्सिटी प्रशासन हमारी सो रही है? आप बताएं, क्या यूनिवर्सिटी, जितनी भी यूनिवर्सिटी है, हम किसी खास यूनिवर्सिटी की बात नहीं कर रहे हैं, अभी किसी भी यूनिवर्सिटी का रिजल्ट फाइनल ईयर का नहीं आया है। किसी किसी का, किसी जैसे किसी का बीकॉम का आ गया है, बीकॉम वगैरह में कुछ कम स्टूडेंट होते हैं, हो सकता है किसी ने घोषित कर दिया हो, बट अभी जिसमें संख्या हमारी ज्यादा होती है, जैसे हमारे ज्यादातर भाई बहन बीए करते हैं, बीएससी करते हैं, लेकिन उनका रिजल्ट अभी घोषित नहीं किया गया है। क्यों? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्यों नहीं किया गया है? क्या आप सो रहे हैं? आप बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ क्यों कर रहे हैं भाई? बताएं। हम आप पढ़ रहे हैं, हमारे पढ़ने और आपके पढ़ने का कुछ अलग रुतबा होगा, हम कुछ अलग सोच के रखे हैं। क्या हम सोचते हैं कि हमारा रिजल्ट ना घोषित हो? हम पढ़ के क्या करेंगे? हमारी मार्कशीट जब आएगी एक महीने बाद, तो आप रिजल्ट दे के क्या करेंगे भाई? बताएं। अगर हमारा एक साल आप बर्बाद कर रहे हैं तो इसका क्या मतलब है हमारे पढ़ने का, जरा आप बताएं। इसीलिए मैं कह रहा हूं, ये मेरी आवाज आप उन लोगों तक पहुंचाइए, क्या जो यूनिवर्सिटी में बैठे हुए महान भाव लोग, वो क्या कर रहे हैं? आपका रिजल्ट नहीं घोषित क्यों नहीं कर रहे हैं भाई? बताएं, रिजल्ट आपका क्यों घोषित नहीं कर रहे हैं? कहते हैं आज कर देंगे, कल कर देंगे, परसों कर देंगे। हमने भी आपको कहा है कि आपका रिजल्ट तेरह तारीख तक, ग्यारह, बारह, तेरह तारीख तक घोषित होगा, लेकिन अब हमने तो कहा है, कभी यूनिवर्सिटी से हमारी बात हुई थी, यूनिवर्सिटी के किसी कर्मचारी से, उसी के अंदाज में हमने भी आपसे आश्वासन आपको दिया है बट ये एक चीज और आप बताएं, अगर हमने कहा है आपसे कि आपका रिजल्ट तेरह तारीख तक घोषित हो जाएगा, अगर तेरह तारीख तक घोषित नहीं होता है, आपका विश्वास मेरे ऊपर से उठेगा, मैं जानता हूं। लेकिन भैया मेरे एक बात हम आपको बताना चाहेंगे कि हमने तो तेरह तारीख आपसे कहा है, क्या हम यूनिवर्सिटी के कुलपति तो है नहीं, हम यूनिवर्सिटी के कुलपति तो है नहीं कि हम आपका रिजल्ट जाके घोषित कर देंगे। घोषित तो कुलपति महोदय करेंगे, चाहे वो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी हो, चाहे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, किसी भी यूनिवर्सिटी से आप पढ़ रहे हो, हम खास यूनिवर्सिटी की बात आपकी नहीं कर रहे हैं, ठीक। इसलिए आप ये वीडियो जितना अधिक से अधिक हो सके आप शेयर करें। आप बताएं, बच्चों का डीएलएड एडमिशन प्रक्रिया चल रही है, पीएनपी ने, जो हमारी पीएनपी है, परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने सीधे तौर पर कहा है कि मैं आपको संशोधन का मौका नहीं दूंगा। अगर आप संशोधन का मौका नहीं देंगे तो क्या हम डीएलएड नहीं करेंगे? बताएं, क्या हम डीएलएड नहीं करेंगे? अगर आप संशोधन का मौका नहीं दे रहे हैं तो डीएलएड जो यूनिवर्सिटी का रिजल्ट उसे आप घोषित कराइए, बताएं, उसे आप घोषित कराइए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो क्यों नहीं संशोधन का मौका देंगे? बताएं। आपको संशोधन का मौका देना चाहिए, लेकिन हम भी आपके अधीन हैं। मैं जानता हूं अगर आप नहीं देंगे तो मैं आपका कुछ नहीं कर सकता हूं, लेकिन हमारे और आप में इतनी ताकत है कि जो चाहे सो कर सकते हैं, ठीक। हमें आपको एकत्र होना होगा रिजल्ट घोषित करने के लिए। रिजल्ट को घोषित करने के लिए हमें और आपको एकत्र होना होगा, गुट बनाना होगा, तभी ये महोदय जो सो रहे हैं ना अभी तक, तभी ये जगेंगे, ठीक, तभी ये जगेंगे। और रही बात डीएलएड एडमिशन की, डीएलएड एडमिशन की लास्ट डेट हमने आपको बताई है पंद्रह सितंबर भैया रखी गई है, पंद्रह सितंबर आपकी डेट रखी गई है। अगर रिजल्ट घोषित नहीं होता है तो मैं जानता हूं आप इस बार जो 2021 का सत्र है डीएलएड के सत्र से पीछे रह जाएंगे। अच्छा, बीएड की काउंसलिंग सत्रह तारीख से चालू है, बीएड की काउंसलिंग भी सत्रह तारीख से चालू है। आप ये बताएं, अगर आपका रिजल्ट घोषित नहीं होता है फाइनल ईयर का तो क्या आप बीएड कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बीएड के काउंसलिंग में सीधे तौर पर गाइडलाइंस में कहा गया है कि आपको जितने भी मार्कशीट आपने लगाई है सभी को वहां उपस्थिति देना अनिवार्य है। आप जब जाएंगे एडमिशन के लिए कॉलेज में तो वहां आपसे सभी का डॉक्यूमेंट लेंगे, चाहे वो आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट हो, चाहे इंटर की मार्कशीट हो, चाहे आप बीए बीएससी कुछ भी किए हो, सबकी मार्कशीट उनके सामने देना अनिवार्य है, ठीक। अच्छा, एक बात और बताएं, क्या कोरोना हमारे और आपके लिए चल रहा है? क्या कोरोना हमारे और आपके लिए चल रहा है? जब जब हमारा विद्यालय खुला है, जब जब हमारा विद्यालय खुला है, कोरोना तब तब आया है। क्यों? क्या गाड़ियां चल रही हैं उसमें नहीं कोरोना है? है उसमें कोरोना। और भी लोग घूम टहल रहे हैं वहां नहीं कोरोना है? सिर्फ क्या हमारे विद्यालय में ही कोरोना होता है? अगर हम विद्यालय जब जाना शुरू करते हैं तब कोरोना हमारे पास आ जाता है, ठीक। कोरोना कुछ नहीं है, ठीक ना। आपको, आप डरिए मत, आप बिल्कुल सहस्त्र होके पढ़िए। लेकिन रही बात विश्वविद्यालय रिजल्ट की, जो इसमें के कुलपति महोदय जितने भी कर्मचारी हैं, मैं सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा और आपसे भी रिक्वेस्ट है कि आप शेयर करिए वीडियो को, ठीक। आप जो जग रहे हैं, क्या उनको नहीं पता है डीएलएड ऑनलाइन प्रक्रिया चल रही है, बीएड की काउंसलिंग है? सभी को पता है यार, सभी को पता है। एक चीज आप जानते होंगे कि डीएलएड वाले आपसे कहेंगे कि आप डायरेक्ट एडमिशन करवाइए, आप डायरेक्ट एडमिशन करवाइए। अगर आपका डायरेक्ट एडमिशन होता है, अगर आपका डायरेक्ट एडमिशन होता है तो आप scholarship से वंचित हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि पीएनपी ने अगर कहा है कि हम आपको संशोधन का मौका नहीं देंगे भैया, तो अगर आपको संशोधन का मौका नहीं देंगे तो आपने जो फॉर्म फिल करेंगे उसमें अलग आपका नंबर होगा और आपका जो रियल नंबर होगा वो अलग होगा, तो इससे आपका डाटा मैच नहीं करेगा, तो scholarship का फॉर्म आपका रिजेक्ट हो जाएगा। और इनकी यही चाल है कि बच्चों को scholarship ना देना पड़े, ठीक, इनकी यही चाल है कि बच्चों को scholarship ना देना पड़े। इसलिए मैं फिर आपसे कह रहा हूं, मैं बार-बार आज कह रहा हूं शेयर करने के लिए, क्यों? क्योंकि इसमें आपका भविष्य जुड़ा हुआ है भैया। अगर आप शेयर नहीं करेंगे तो उन लोगों के पास मेरा वीडियो नहीं पहुंचेगा, और जब तक वीडियो नहीं पहुंचेगा तब तक कुछ जो सो रहे हैं वो जगेंगे नहीं, ठीक। मैं किसी खास यूनिवर्सिटी की बात नहीं किया हूं इसमें, मैं सभी की बात किया हूं। कुछ बच्चे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से कमेंट करते हैं, अवध यूनिवर्सिटी से कमेंट करते हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं, उस सभी से मेरे पास कमेंट आ रहा है कि सर मेरा रिजल्ट नहीं आ रहा है तो मैं कैसे फॉर्म को फिल करूं। मैं आज आपके कमेंट का रिप्लाई इसलिए नहीं दे रहा हूं क्योंकि आज मुझे इतना गुस्सा आ रहा है कि मैं क्या बताऊं किसके विश्वविद्यालय के रिजल्ट पर। अगर आपका रिजल्ट नहीं घोषित होता है तो हमारे पढ़ने का भैया कोई मकसद नहीं होगा, ठीक। अच्छा, एक बात मैं और आपसे कहना चाहूंगा कि भैया आप बताएं जरा सा, अगर जो है रिजल्ट को ये घोषित नहीं करते हैं, जब भी ये रिजल्ट को घोषित करेंगे तो रिजल्ट का हम क्या करेंगे? हम मार्कशीट लेके देखेंगे, उसे मार्कशीट को हम देखेंगे। अगर हम आगे का कुछ नहीं कर पाएंगे, बताएं, जैसे final year BA final year आपका है, ठीक, डीएलएड अगर आपकी बार चला गया तो आप एक साल घर बैठेंगे, बीएड आपका एक साल चला गया, आप एक साल घर बैठे रह जाएंगे। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आप वीडियो को इतना शेयर करें, इतना अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सभी लोगों तक वीडियो पहुंच सके, वो जान पाए। बीएड की जो लास्ट डेट है वह आपकी 15 सितंबर है और जो डीएलएड की काउंसलिंग है वह 17 सितंबर से आपकी चल रही है, ठीक, 17 सितंबर से आपकी काउंसलिंग चालू है। मैं बार-बार आपसे कह रहा हूं, अगर काउंसलिंग के तक आपका रिजल्ट घोषित नहीं होता है तो आप बीएड करने से वंचित रह जाएंगे, ठीक, आप बीएड से वंचित रह जाएंगे, साथ-साथ आप डीएलएड से भी वंचित हो जाएंगे, ठीक। आपको एक साल बैठना पड़ेगा, आपका एक साल नष्ट होगा। अगर आपका एक साल नष्ट होता है तो ये जान लीजिए कि आपका बहुत कुछ नष्ट होता है, ठीक। ये कह रहे हैं कि हमने बहुत सारी नौकरी दी, भाई आप बताएं आप कितनी नौकरी पाए हैं, बताएं। कुछ नहीं मिला, कुछ नहीं मिला है, ठीक। ये सिर्फ फौंक रहे हैं। मैं इनसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अगर आपने कहा था कि रिजल्ट हम घोषित करवाएंगे तो भैया ये डीएलएड के एडमिशन तक आप रिजल्ट को घोषित करवाएं, जो विश्वविद्यालय का रिजल्ट है, क्या एक महीने में रिजल्ट घोषित नहीं किया जा सकता? क्या विश्वविद्यालय के पास कर्मचारी नहीं है? बहुत सारे कर्मचारी हैं यार, ये सिर्फ हमारे साथ खिलवाड़ कर रहे हैं बस, और कुछ नहीं। ठीक, ये सिर्फ हमारे साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। और मैं इनसे निवेदन फिर करता हूं कि भैया जो भी हो, रिजल्ट जिनका भी हो, प्लीज आपसे निवेदन है कि आप घोषित कर दीजिए ताकि बच्चों का एक साल बर्बाद न जाए। ठीक, बच्चों का एक साल बर्बाद न जाए। आप कहीं से भी हो, प्लीज मैं आपसे फिर रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो है रिजल्ट को घोषित करें। ठीक, अच्छा, अगर आप रिजल्ट को घोषित नहीं करते हैं तो बच्चों का भविष्य बर्बाद होगा, बच्चों का साल बर्बाद होगा, मार्कशीट लेके हम कुछ कर नहीं पाएंगे। ठीक, मार्कशीट रखने का हमारा कोई मतलब नहीं है यार, मार्कशीट लेके रखना हमारा कोई मकसद नहीं होता है। हम सोचते हैं कि हम भी नौकरी पाएं, आप भी नौकरी पाएं, हम भी पढ़ें, आप भी पढ़ें, लेकिन जब रिजल्ट ही हमारा नहीं आएगा तो क्या हम आगे डीएलएड कर पाएंगे? कुछ भी, जैसे आप, हम डीएलएड की ही बात सिर्फ नहीं करेंगे, आप आगे भी कहीं सोचे होंगे एडमिशन लेने के लिए, अगर आपका समय से नहीं आता है तो क्या आप ले पाएंगे? नहीं ले पाएंगे, क्योंकि वहां सबसे बड़ी जरूरत पड़ती है फाइनल ईयर की मार्कशीट की। जब आपकी फाइनल ईयर की मार्कशीट नहीं होगी तो जाहिर सी बात है आपको कहीं भी एडमिशन नहीं मिलेगा। ठीक, फिर एक बार मैं निवेदन करूंगा आपसे कि वीडियो को जितना अधिक से अधिक हो, जितने भी आपके मोबाइल में ग्रुप हों, व्हाट्सएप जितने भी ग्रुप हों, फेसबुक ग्रुप हों, आप सभी ग्रुपों में शेयर करिए, ताकि जो प्रशासन सो रहा है, जो भी यूनिवर्सिटी के प्रशासन अधिकारी सो रहे हैं, उनके पास तक वीडियो जाए। सभी को पता है, सभी को पता है कि डीएलएड की ऑनलाइन की लास्ट डेट जो है वह 15 सितंबर है और बीएड की काउंसलिंग जो है वह 17 सितंबर से चालू है। सभी को पता है, मैं जानता हूं सबको पता है। ठीक, अगर उनको पता है तो उसके अंदर ये रिजल्ट को घोषित करें। ठीक, उसके अंदर ये रिजल्ट को घोषित करें, अन्यथा आपका एक साल वंचित हो जाएगा। ठीक, आपसे ये फिर निवेदन करेंगे कि आप जितना अधिक से अधिक हो सके शेयर करें, सिर्फ शेयर करें, बाकी कुछ होने वाला नहीं है। आप जितना अधिक शेयर करेंगे, अगर वीडियो इनके पास जाता है तो जाहिर सी बात है, अगर इनके संज्ञान, हालांकि संज्ञान में तो है ही, संज्ञान में इनके है, मैं जानता हूं, फिर भी आप अगर जो सो रहे हैं उन्हें जगाने का प्रयास करें। ठीक, उन्हें जगाने का प्रयास करें। बस अब हम आपसे कुछ नहीं कहना चाहेंगे। Thanks, धन्यवाद।